सर, लेवल्स तो बाजार रिस्पेक्ट कर रहा है, पिछले पाँच दिनों से हमने ये देखा, बट पिछले दो तीन दिनों से एक और चीज बाजार में बदल रही है। जो सोलह चार सौ के करीब का बॉटम था, वहाँ से ये जो अठारह सौ उन्नीस सौ पॉइंट्स की रैली हुई है, इसमें बैंक निफ्टी का एक बहुत ही बड़ा योगदान था और लीडरशिप बैंक निफ्टी ने ली थी। पर पिछले दो तीन दिनों का ट्रेंड देखें तो बैंक निफ्टी फिर से सुस्ता गया है, Nifty के मुकाबले अंडर परफॉर्म कर रहा है। कल आप डेटा भी बता रहे थे कि बैंक निफ्टी वीकनेस दिखा रहा है, Nifty स्ट्रेंथ दिखा रहा है और आईटी दोबारा एक्शन में आ रहा है। हालाँकि कल एचसीएल टेक पर थोड़ा नेगेटिव रिएक्शन था, बट आईटी फिर से एक्शन में आ रहा है। तो ये जो बाजार के इंटरनल्स चेंज हो रहे हैं, इस पर क्या राय है सर, और क्या बैंक निफ्टी वापस लीडरशिप ले पाएगा या फिर आईटी और अन्य सेक्टर्स अब लीड करेंगे?
नहीं, आप जितने जितने इंटरनल्स की बात करेंगे ना, उतना ऐसा लगेगा कि तेजी नहीं होनी चाहिए, रुकनी चाहिए। ठीक है, चाहे वो FIIs की बिकवाली के आंकड़े हो, चाहे ग्लोबल मार्केट्स का पूरा सपोर्ट ना हो, चाहे फिर आप बैंकिंग शेयरों ने लीडरशिप ली और बैंकिंग शेयर अब ढीले पड़ते दिख रहे हैं, तो फिर तो आप दिमाग लगाएँगे ना तो तेजी कर नहीं पाएँगे। ये तेजी दिल वाली है, ठीक है ना, क्योंकि भाई अल्टीमेटली इन सब ये ये सब चीजों में ऐसा कुछ भी नहीं जो हमको नहीं पता या मार्केट में बाकी लोगों को नहीं पता, उसके बावजूद बाजार बढ़ रहा है ना, राइट। सो पॉइंट इसमें एकदम सिंपल यही है कि आ, लीडरशिप के लिहाज से आप देखें, कभी आपको तेजी की लीडरशिप Nifty से मिलेगी, कभी बैंक निफ्टी से मिलेगी। हम ये भी मान सकते हैं कि हो सकता है बैंक निफ्टी इतना तेजी से भाग गया, अब थोड़ा समय बिता रहा हो, क्या मालूम बैंक निफ्टी आज एक दो दिनों में कभी भी ब्रेकआउट दे दे। बैंक निफ्टी को ब्रेकआउट के लिए कुछ एक छोटे मोटे ट्रिगर की जरूरत तो वो कहीं से मिल जाए। सो पॉसिबल है बैंक निफ्टी भी वापस से ऊपर बढ़ जाए, कोई बड़ी बात नहीं। और अगर कमजोरी होनी है और वाकई में मार्केट को गिरना है तो बैंक निफ्टी की कमजोरी यानी कि बैंकिंग शेयर के बिकवाली, FIIs का दबाव, दोनों कॉम्बिनेशन और थोड़ा ग्लोबल सपोर्ट दे दे तो गिर भी सकता है। तो क्या होगा ये एग्जैक्टली कहना मुश्किल है। तो मैं एक सिंपल फॉर्मूले के साथ चलता हूं, वो ट्रेंड के साथ, और ट्रेंड में मुझे क्लियर कट ये दिख रहा है कि मजबूती का ट्रेंड है। जब तक आप ऊपर बंद हो रहे हैं, इंपॉर्टेंट लेवल के ऊपर बंद हो रहे हैं, हमें तेजी के साथ रहना है। <coughs> अब भी मेरा ये मानना है कि बैंक निफ्टी में कोई खास ऐसी खराबी नहीं है जिसकी चिंता की जाए। डे टू डे बेसिस पर हम कह सकते हैं कि हाँ, Nifty के मुकाबले में कम मजबूत है, गिरने में पहले है, वो हो सकता है, लेकिन उसको मूड बदलने में भी एक ही दिन लगता है। फर्ज करें अगर आज ही बैंक निफ्टी आपका अड़तीस पांच सौ के ऊपर बंद हो जाए तो फिर आप कहेंगे कि लीडरशिप वापस से बैंक निफ्टी की तरफ से आ रही है। जो तीन चार दिन का हल्का फुल्का एक time wise correction bank Nifty को देना था वो दे दिया और बैंक, बैंक निफ्टी तेज, तेज दौड़ लगाने के लिए फिर से तैयार हो रहा है, ऐसा भी पॉसिबल है। सो होने में कुछ भी हो सकता है और स्पेशली बजट तक बहुत बड़ी कमजोरी हो इसकी संभावनाएं कम है। तो मेरा ये मानना है मैं बैंक निफ्टी पर भी अभी भी नेगेटिव नहीं हुआ हूं। आज फिर भी आपको बता दूं, जब तक सैंतीस हजार सात सौ, सैंतीस हजार पांच सौ के नीचे बैंक निफ्टी बंद नहीं होता तब तक हम बैंक निफ्टी पर भी नेगेटिव नहीं होंगे। एक अच्छे रनअप के बाद बैंक निफ्टी भी थोड़ा टाइम पास कर रहा है, टाइम वाइज कंसोलिडेशन जिसे आप कह सकते हैं अच्छे शब्दों में कंसोलिडेशन, ठीक है, हल्का फुल्का टाइम वाइज करेक्शन जिसको मैं आम भाषा में टाइम पास बोलता हूं कि टाइम पास कर रहा है कि आगे बढ़ने के पहले मुझे थोड़ा इंतजार करना है। तो मेरे ख्याल से हम लेवल्स के हिसाब से ही चलेंगे।
मेरा तो फॉर्मूला वही है, सत्रह आठ सौ अठारह हजार Nifty पर स्ट्रॉन्ग सपोर्ट है, सैंतीस पाँच सौ, सैंतीस सात सौ बैंक निफ्टी पर स्ट्रॉन्ग सपोर्ट है। और जब तक क्लोजिंग बेसिस पर ये सपोर्ट नहीं टूटता है तब तक आपका बुल रन इंटैक्ट है, तेजी का मार्केट इंटैक्ट है। कौन जाने दीप, ये अठा-, हम अठारह छह सौ, अठारह छह सौ की बात कर रहे हैं, हो सकता है हम उन्नीस हजार को भी बहुत जल्दी देख लें, उसके ऊपर भी निकल जाए, पूरी संभावनाएं बन सकती है। एक और चीज दीप कहना चाहता हूं, जो लोग नवंबर दिसंबर में काफी दुखी हुए थे, काफी परेशान हुए थे कि किस तरह से अठारह हजार छह सौ से सोलह हजार चार सौ नॉन स्टॉप आ गया मार्केट, हम रह गए, फंस गए, अटक गए, आ, किसी ने हमें कुछ कहा नहीं कि बाजार इतना खराब हो गया, वो हो गया। उन सब के लिए लेसन है ये देखिए, वापस से बाजार वहां पर आ गया जहां से गिरना शुरू हुआ था। अठारह हजार छह सौ हाई बनाया था और मुझे याद है अच्छे से कि हमने कहा जब तक अठारह दो सौ पचहत्तर के नीचे बंद ना हो तब तक तेजी का ट्रेंड है, अठारह दो सौ पचहत्तर के नीचे बंद होते ही आपको लॉन्ग पोजीशन हल्की करनी है। आज देखिए अठारह दो सौ पचहत्तर के ऊपर की वापस क्लोजिंग मिल, मिल गई है, फोर्थ बेस्ट क्लोजिंग मिली है। तो जो लोग दुखी थे, जिन लोगों को इस तेजी में भरोसा कम था, जिन लोगों को मार्केट पर भरोसा कम है, जिन लोगों को अपने आप पर और दूसरों पर भरोसा कम है, उनके लिए गोल्डन चांस है। आप एक बार चाहें तो अपनी एग्जिट कर सकते हैं। हो सकता है आपके कुछ Stocks के दाम आए हों ना आए हों, वो मुझे नहीं पता, लेकिन अल्टीमेटली Nifty अगर फोर्थ बेस्ट क्लोजिंग दे रहा है तो कुछ ना कुछ तो बड़ा ही होगा, और जो अच्छे शेयर हैं वो तो पक्का ही बड़े होंगे। तो अगर आपको डर लगता है, आपको ये लगता है कि आपने, अगर आपको उस समय ये फीलिंग थी जब सोलह हजार चार सौ Nifty आया तब ये फीलिंग थी कि हमने गलत कर दिया Stock Market में आके, तो आपके लिए एग्जिट करने का बहुत बढ़िया मौका है। आपको याद होगा दीप, मैंने तब भी कहा था कि आज आपकी वन थर्ड म्यूचुअल फंड में पैसा जाना ही चाहिए, ये बहुत ही अट्रैक्टिव लेवल है। और अगर सोलह हजार आएगा तो हम और लगाने की बात कहेंगे, तो वहां पर हमने उस दिन पैसा लगाने की राय भी दी थी। आप देखिए वहां से नॉन स्टॉप तेजी होती दिख रही। तो आपको जब डर का माहौल है, जब खराबी का माहौल है, तभी अच्छे भाव मिलते हैं और तभी आपको मौका मिलता है पैसा लगाने का। तो चिंता न करें, लॉन्ग टर्म इन्वेस्टर हैं तो हर तरह के लेवल आपको नजर आते हैं। और जो शॉर्ट टर्म इन्वेस्टर हैं जिन्होंने गलती से उस समय स्टॉप लॉसेज नहीं रखे, बड़े लॉस देखें, और अब भी अगर आपकी पोजीशन बची रह गई है, आपने लॉस बुक नहीं किया है, आइए आपके भाव आ गए, बुक करना शुरू कर दीजिए।
एब्सोल्युटली सर, तो बाजार लेवल्स रिस्पेक्ट कर रहा है, ट्रेंड अच्छा है, कोई परेशानी की बात नहीं है, रोज का उतार चढ़ाव है, उस पर तो सर आप हमारी रोज मदद करते हैं। तो फिर।